Hello guys, welcome back to our channel. My name is sonam chauhan. तो आज के हमारे क्लास का टॉपिक है मॉडर्न पॉलिटिकल थॉट Mechiavelli, यानी कि चर्च और स्टेट कंट्रोवर्सी के बाद अब जो Renaissance का युग स्टार्ट होता है उसमें फर्स्ट थिंकर हम पढ़ते हैं Mechiavelli के बारे में। तो सबसे पहले बात करेंगे इसकी लाइफ हिस्ट्री के बारे में। इससे पहले वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और उसकी पूरी जो पीडीएफ है जो आपको नोट्स में अगर आपको चाहिए तो वो टेलीग्राम पर अवेलेबल है, जाकर के टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाकर के ज्वाइन कर सकते हो। और कभी-कभी ऐसा होता है कि देखो प्रॉब्लम्स आ जाती है लिंक में, सीधे लिंक से कनेक्ट नहीं कर पाते हैं, तो sonam chauhan पॉलिटी के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो बाकी पहचान के लिए जो प्रोफाइल फ़ोटो मेरा, अ, यूट्यूब चैनल का है वही same profile photo Telegram group का मिलेगा आपको, तो ज़्यादा भी इसमें ढूंढने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, बड़े आराम से आपको मिल जाएगा। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इसके साथ ही सोशल मीडिया हैंडल से भाई वहाँ पे जाकर भी फॉलो कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। चलिए लाइफ हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं इसकी कि Mechiavelli का जन्म, उसके फैमिली बैकग्राउंड, ये बाकी सब जो भी इन्फॉर्मेशन है। चलिए तो राजनीतिक चिंतन के क्षेत्र में यानी कि जो पॉलिटिकल थॉट है, पॉलिटिकल थिंकर है, उनकी जब हम क्षेत्र की बात, उनके एरा की बात करते हैं तो मॉडर्न युग में इस उद्घाटक यानी कि ये जो Mechiavelli है, इनका जन्म हुआ था इटली के पुनर्जागृति आंदोलन की जो Renaissance का मूवमेंट हो रहा था, यानी कि बुराइयां खत्म हो रही थी और नए युग का जन्म हो रहा था। तो उसमें उसके, अ, जो इटली का नगर है फ्लोरेंस में उनका जन्म हुआ था। एक सामान्य से परिवार में 1469 को जन्म हुआ था, यानी कि 1459 में इनका जन्म हुआ था। हायर एजुकेशन से वंचित रहने के कारण इनकी, इनकी हायर एजुकेशन कंप्लीट नहीं हुई थी, उसकी वजह से उसे 25 वर्ष की आयु में अपने गणराज्य के छोटे से, अ, पद पर आसीन होकर अपने जो, अ, पॉलिटिकल करियर है उसकी शुरुआत की थी। लेकिन अपनी सूझबूझ और अंडरस्टैंडिंग और जो शासन संचालन की जो बारीकियां हैं उनमें जो उसकी समझ है, जो कैपेबिलिटीज़ है, बहुत ही छोटी-छोटी चीज़ों को बहुत जल्दी समझ जाता है, उसकी वजह से तो बहुत ही कम टाइम में वो एक हायर पॉलिटिकल पोस्ट को वो अचीव कर लेता है, वो सक्सेसफुल हो जाता है, पॉलिटिकल उसका कैरियर काफ़ी अच्छा होता है। और ये जो पद है ये युद्ध और आंतरिक विषयों से संबंधित है, यानी कि एक एडवाइजरी के रूप में उन्होंने वहाँ पे काम किया, ठीक है। सन 1512 में कि 1512 तक वह इस पद पर बना रहा। इस काल के दौरान उसे इटली के और यूरोपीय देशों में अपने गणराज्य के दूत बना कर के भेजा गया। तो इस बीच में वो काफ़ी हद तक मतलब पूरे यूरोप पे उसने घूमा और पूरा मतलब यूरोप, भाई राजदूत का काम क्या होता है, एक देश से दूसरे देश, दूसरे देश से तीसरे देश, तो इस तरीके से वो काफ़ी भ्रमण, काफ़ी घूमना फिरना भी उसका हुआ। उसके आधार पर बहुत सारी चीज़ें उसने एक्सपीरियंस भी की। तो फाइनली उसे एक एक्टिव पॉलिटिकल का जो सक्रिय राजनीति है उसका बहुत अधिक व्यापक, बहुत बड़े लेवल पर बहुत एक्सपीरियंस जो था और जो नॉलेज थी वो उसने गेन की, ठीक। एक देश से दूसरे देश जब राजदूत के रूप में जाता है, अ, कोई भी व्यक्ति अगर राजदूत होता है तो उसे बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस और नॉलेज, अ, मतलब अचीव करने का मौका मिलता है, ठीक है। तो सन 1512 तक फ्लोरेंस के शासन पर फ्रांस का प्रभाव था, लेकिन उसी वर्ष फ्रांस के प्रतिद्वंदी यानी कि जो कॉम्पिटिटर थे स्पेन ने इटली पर आक्रमण कर दिया। रेवेंटा स्थान पर लड़े गए इस युद्ध में फ्रांस की हार हुई।
तो फाइनली जो फ्लोरेंस गणराज्य था उसकी शासन व्यवस्था में कुछ उलटफेर हुआ और स्पेन समर्थक मेडिची राजवंश को उसका शासन संभालने के लिए आमंत्रित किया गया, ठीक है। जब वहाँ पे कुछ था ही नहीं तो फ्लोरेंस में एक मेडिची थे, उनको इनवाइट किया कि आओ अब आप शासन संभालो। तो जो मेडिची शासकों ने शासन से फ्रांस समर्थक जितने भी थे सभी तत्वों को निकाल करके बाहर कर दिया। अब Mechiavelli भी उनमें से एक था जो फ्रांस का समर्थक था, तो उसको भी उसके पद से बर्खास्त कर दिया, ठीक है। और बल्कि बर्खास्त भी नहीं किया, उसको अपराध में, मतलब एक अपराध उसके सर पे लगा दिया और उसके बाद उसको जेल के अंदर बंद कर दिया। वहाँ से वह किसी तरह अपने मित्रों की सहायता से बाहर निकला और भविष्य में राजनीतिक जीवन में सक्रिय वो नहीं रह गया, ऐसा उसने अपने आप से वादा किया, ठीक है। मंदिर निकल गया था, वहाँ से चला गया था। और इसके अलावा अगर हम यहाँ पे इनकी ग्रंथों की भी बात करते हैं तो सबसे फेमस ग्रंथ द प्रिंस Mechiavelli, जिनकी वजह से बहुत ज़्यादा फेमस हैं, ठीक। और Mechiavelli को देखिए, इटली का चाणक्य भी बोला जाता है क्योंकि उनकी कुछ ऐसी पॉलिसीज़ है पॉलिटिक्स को लेकर के, डिप्लोमेटिक पॉलिसी को लेकर के, कहीं हद तक वो चाणक्य की डिप्लोमेटिक पॉलिसी से रिलेट करती हैं, तो वो इटली का उसको चाणक्य बोला जाता है। अब बात कर लेते हैं, वैसे द प्रिंस के अलावा discourses on the first ten book of Livy, the art of war, history of Florence के बारे में भी काफ़ी कुछ उन्होंने इस, मतलब ये नाम है उनके पुस्तकों के, उनके ग्रंथों के, ठीक है। लेकिन सबसे बड़ा ग्रंथ उनका द प्रिंस ही है, जिसमें स्टेट के बारे में, कैसे स्टेट में आ, मतलब स्टेट को कैसे ग्रो किया जाता है, शासक को कौन कौन से काम करने चाहिए, एवरीथिंग, ठीक, सब कुछ उसमें लिखा हुआ है। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे Mechiavelli के कुछ मानव स्वभाव से रिलेटेड, कुछ ह्यूमन बिहेव से रिलेटेड उनके क्या विचार हैं। देखिए, कोई भी फिलोसफर होता है वो तर्क पर आधारित जो उनके विचार होते हैं वो तर्क पे यानी कि लॉजिक के आधार पर होते हैं, ठीक है। इमेजिनेशन वो अलग होता है, लेकिन उनके भी कुछ कंसेप्ट होते हैं। तो वहाँ पर अगर वो मानव स्वभाव की बात करते हैं तो बेसिक सी बात है, जैसा उन्होंने व्यवहार देखा लोगों का, उसी के हिसाब से उनकी जो विचारधारा है वो बनती जाती है। तो यहाँ पे Mechiavelli की बात करें तो Mechiavelli मानव स्वभाव को आसुरी चरित्र वाला, यानी कि बहुत ही हॉरर टाइप का स्वभाव मानता है। उनके अकॉर्डिंग, यानी कि Mechiavelli के अकॉर्डिंग मनुष्य स्वभाव से यानी कि बिहेव से वो घोर स्वार्थी है, क्रूएल है, दुष्ट प्रवृत्ति का है, उसके कार्यों की प्रेरणा उसके स्वार्थ सिद्धि की भावना से है। यानी कि इंसान की ऐसा मतलब नेचर है कि जब भी उसको काम पड़ेगा वो स्वार्थ के हिसाब से दूसरों से बात करेगा, दूसरों से अगर प्रेम की भी भावना रखेगा तो भी उसके अंदर कोई ना कोई स्वार्थ निश्चित विद्यमान होगा। तो मानव स्वभाव को लेकर के कुछ ऐसे विचार Mechiavelli के रहे हैं और ये विचार कोई इमेजिनेशन नहीं कि कल्पना की और सोचा कि ऐसा भी इंसान हो सकता है, ये विचार इसलिए आए क्योंकि ये सारी चीज़ें उसके द्वारा देखी गई हैं। अब अगर हम बात करते हैं Mechiavelli की शासन संबंधी अवधारणा के बारे में, यानी कि गवर्नेंस के क्या विचार रहे हैं, तो जिस तरीके से मानव स्वभाव की बात की है तो मनुष्य जब स्वभाव से ही बुरा है, स्वार्थी है, ईर्ष्यालु है, झगड़ालू है, तो उसे नियंत्रण में रखने वाले जो शासन है उसका स्वरूप भी उसी के अनुसार निरंकुशी होगा। यानी कि अगर वो उस तरह की प्रवृत्ति का इंसान है तो उसको, उसको हम, उस पर हम अंकुश भी नहीं लगा सकते, वो शासन भी इसी तरीके से करेगा। तो नियंत्रित करने के लिए वो दो तरह के साधन अपना सकता है, पहला वो प्रेम या श्रद्धा का और दूसरा भय और आतंक का, ठीक। अब उसमें से वो उसका स्वभाव डिपेंड करता है कि वो राज्य में किस तरीके से ऑर्गेनाइज करता है चीज़ों को।
इसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे Mechiavelli के धर्म और नैतिकता संबंधी विचार, यानी कि religion of Machiavelli and thought related to morality. तो Mechiavelli के राजनीतिक चिंतन की सबसे बड़ी, यानी कि जो पॉलिटिकल थॉट है उनका सबसे बड़ी जो फीचर्स माना जाता है वो यह है कि जिसके लिए वह जग प्रसिद्ध, यानी कि जिसके लिए वर्ल्ड फेमस है, वो क्या है कि वो राजनीति को धर्म और नैतिकता के प्रभाव से बिल्कुल अलग करता है, सेपरेट करता है, मुक्त करता है। वो नहीं कहता है कि पॉलिटिक्स को धर्म से रिलेट किया जाए, रिलीजन से रिलेट किया जाए, वो इनको इंडिपेंडेंट होकर के उनके सपोर्ट में है। वो हमेशा कहते हैं कि पॉलिटिक्स अलग होनी चाहिए, धर्म का काम अलग होना चाहिए, ठीक है। और बाकी इस प्रकार से ही Mechiavelli के अनुसार सच्चा शासक वही है जो शेर की तरह बलवान, लोमड़ी की तरह चालाक हो। वैसे उसके स्टेटमेंट आपको मिल जाएंगे काफ़ी सारे बुक्स के अंदर, और मतलब ऑनलाइन भी अगर ढूंढोगे कि भाई Mechiavelli के क्या क्या स्टेटमेंट है, तो राजा को लेकर के उसकी जो पॉलिसी रही है वो रही है कि एक लोमड़ी की तरह उसको चालाक होना चाहिए। बाकी अगर मॉरलिटी के बेस पर भी उनके विचार देखें तो वो राज्य किसी नैतिकता को नहीं जानता, ठीक है। यानी कि इस लक्ष्य से वह कहता है कि जो नैतिकता है, मॉरलिटी के बेस पर वो कहता है कि राज्य यानी कि जो स्टेट है वो किसी नैतिकता को नहीं जानता, जो कुछ वह करता है वह ना तो नैतिक है और न ही अनैतिक है, यानी कि वो नैतिकता निरपेक्ष है। मॉरलिटी नाम की कोई चीज़ नहीं होती है, ठीक है। मॉरलिटी बेस पर तो बहुत सारी चीज़ें फिर अस्त व्यस्त हो जाएंगी, पाप पुण्य, धर्म, अलोक परलोक, अच्छा बुरा, शत्रु मित्र, ठीक है। तो उसने कहा कि राजा को इस तरह की चीज़ों का दास बिल्कुल नहीं हो जाए कि अच्छा बुरा क्या होता है, यानी कि मॉरलिटी में क्या होता है कि भाई ये अच्छा है ये बुरा है, ये तो मॉरलिटी होती है कि हम अच्छे के साथ अच्छा व्यवहार करें, बुरे के साथ ऐसा व्यवहार करें, ऐसा व्यवहार, तो ये मॉरलिटी होती है। तो यहाँ पर मैं क्या बोला कि राजा के लिए, शासन के लिए इस तरह की चीज़ें बिल्कुल भी वैल्यूबल नहीं है। एंड then next हम बात करेंगे Mechiavelli के राज्य संबंधी विचार, यानी कि Machiavelli's thought related to state. तो Mechiavelli ने प्लेटो अरस्तु की तरह ही राज्य का कोई सैद्धांतिक एक्सप्लेनेशन यानी कि थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन नहीं किया और न ही कोई विधिवत उसकी कोई उत्पत्ति का प्रकाश डाला है। और इस डायरेक्शन से उसने जो विचार किया है वो अश्रृंखलाबद्ध, यानी कि अन आ, मतलब उसकी कोई कोई श्रृंखला ही नहीं है, कोई लिंक ही नहीं है, ठीक है। बाकी और बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो उसको लेकर के हम यहाँ पे बात करेंगे। और उनका कहना है कि मनुष्य की जो प्रारंभिक अवस्था है उसमें वो न किसी तरह का समाज था न राज्य था। कि अगर राज्य संबंधी विचारों की ही बात करें तो Mechiavelli का मानना है कि स्टार्टिंग की स्थिति ऐसी थी कि कोई राज्य समाज नहीं था, मनुष्य एक स्वतंत्र और स्वेच्छाचारी जीवन व्यतीत करता है। कहने का मतलब मनुष्य इतना इंडिपेंडेंट था, इतना फ्रीडम था उसको कि वो अपनी मर्जी से अपना लाइफ को स्पेंड करता था, जहाँ मर्जी चाहे चला गया, जहाँ जो चीज़ मिल गई वो खा लिया। तो समाज में शक्ति का बोलबाला था। शक्ति का मतलब जो इस सिचुएशन में पावरफुल है वही एग्जिस्ट करता है। तो पावरफुल व्यक्ति अशक्त व्यक्ति को, जो कमज़ोर व्यक्ति थे उन पर शासन करते थे। फाइनली जो अशक्त व्यक्ति, जो कमज़ोर व्यक्ति थे, ना तो संपत्ति और ना ही उनका कोई जीवन सुरक्षित था। उनके पास कोई प्रॉपर्टी नहीं थी, उनके पास उनकी लाइफ भी की भी कोई सिक्योरिटी नहीं थी। तो इस सिचुएशन में अन्याय और अत्याचार पूर्ण थे।
यानी कि पूरी अराजकता थी भाई, अत्याचार होते थे, कमज़ोर लोगों को दबाया जाता था, कुचला जाता था। तो इसकी मुक्ति के लिए जो कमज़ोर लोग थे उन्होंने मिलकर एक समझौते के माध्यम से राज्य, राज्य की स्थापना की और राज्य में किसी ऐसे व्यक्ति को शासक के रूप में बैठाया कि जो सही तरीके से चीज़ों को बैलेंस कर सके, ठीक। मतलब उसके लिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि अगर वो पावरफुल है तो वो कमज़ोर लोगों पर अत्याचार करेगा, उनको टॉर्चर करेगा, ठीक। तो उस तरीके से Mechiavelli के अनुसार, मतलब Mechiavelli मानता है कि इस तरीके से राज्य का निर्माण होता है, ठीक। उसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं है कि गॉड ने बनाया है या ये है वो है, चीज़ें थ्योरेटिकल चीज़ों के बेस पर चीज़ें अनुभव की जाती है और यही उसके राज्य संबंधी विचार है। अब नेक्स्ट बात करते हैं Mechiavelli के शासन या संविधान वर्गीकरण संबंधी विचार, यानी कि Machiavelli's thought related to government और क्लासिफिकेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। तो यहाँ पे Mechiavelli ने तीन टाइप के गवर्नेंस को बताया है, जैसे कि राजतंत्र मोनार्की, कुलीनतंत्र एरिस्टोक्रेसी और गणतंत्र या संवैधानिक प्रजातंत्र रिपब्लिक और कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, रिपब्लिक और कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी। लेकिन इन तीनों को बताते हुए उसने सबसे ज़्यादा अगर वो उसने सपोर्ट किया है तो उसने मोनार्की सिस्टम को किया है, ठीक है। उसने अपने प्रिंस में, जो उसकी प्रिंस है, उसने राजतंत्र का वर्णन किया है। वहीं पर प्रिंस के अध्ययन को और ज़्यादा, मतलब अगर हम डिस्कॉर्सेज ऑफ लिवी की बात करते हैं तो उसमें उन्होंने डेमोक्रेसी का वर्णन किया है। तो कहीं हद तक मतलब एक्सप्लेनेशन तो दी है, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल उसने सबसे अच्छा शासन मोनार्की को बताया है कि एक व्यक्ति जिस तरीके से शासन को चला सकता है, बाकी जो डेमोक्रेसी उसमें नहीं चलता, ठीक है। ये एक अलग विचारधारा है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे शासक के कार्य यानी फंक्शन ऑफ रूलर। तो एक शासक को कौन कौन से कार्य करने होते हैं अपने राज्य में, जैसे कि अधिक अधिक शक्ति का अर्जित करना, ठीक है भाई, जो पावर्स है उनको इंक्रीज करना, सफल कूटनीतिक बने। एक शासक को एक अच्छा डिप्लोमेटिक बनना ज़रूरी होता है कि डिप्लोमेटिक नहीं होगा तो वो उसको कोई भी बेवकूफ़ बना सकता है, और उसे वचन पालक का दिखावा करना चाहिए, ठीक है, कि भाई प्राण जाए पर वचन न जाए। तो ऐसे शासक के लिए यह हम राम राज्य के एक आदर्श व्यक्ति वाक्य था, ठीक है भाई। राम राज्य में क्या होता था कि प्राण प्राण जाए पर वचन न जाए, चाहे हम मर जाए लेकिन हमारे द्वारा मुंह से बोली गई चीज़ें वो पूरी होनी चाहिए। लेकिन Mechiavelli थोड़ा सा प्रैक्टिकल चीज़ों को देखता है, तो Mechiavelli उसमें विश्वास नहीं करता है। वो क्या कहता है कि शासक को वहीं तक अपने वचन का पालन करना चाहिए जहाँ तक उसे पालन करने के लिए हित सम, हित सिद्ध होता है, यानी कि जहाँ तक उसे ठीक लगे वहीं तक वचन का पालन करना चाहिए, बेफालतू में टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। फिर राजा को अवसर के अनुकूल कठोर और कृपालु दोनों होना चाहिए। अब अगर सिचुएशन लगती है कि उसे बहुत ही काइंडफुल तरीके से बिहेव करना है प्रजा के साथ में या किसी के भी साथ में, तो उसे काइंडफुल होना चाहिए। और बाकी अगर बहुत ज़्यादा सामने सिचुएशन ऐसी कि क्रूल होने पर ही वो हैंडल हो सकती है तो उसे क्रूल होना चाहिए, ठीक। इसके बाद उसे नागरिकों की संपत्ति की रक्षा करनी चाहिए। भाई एक स्टेट में जितने भी सिविलियंस हैं उनकी जो भी प्रॉपर्टी उसकी रक्षा करने का मेन दायित्व किसका होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है कि एक किंग की होती है। इसके बाद कला और साहित्य यानी कि जो आर्ट और लिटरेचर है आदि की मतलब जो भी है उसका एक प्रोटेक्ट उसको करना चाहिए, ठीक है, संरक्षक की भूमिका उसे करनी चाहिए। इसके बाद चापलूसी से दूर रखना चाहिए।
भाई अपने राज्यों को जितना ज़्यादा हो सकता है, अपने पूरे एरिया को जितना ज़्यादा हो सकता है चापलूसों से दूर रखे, तभी वो अपना ठीक कर सकता है, ठीक। और योग्य और निष्ठावान व्यक्तियों को उत्तरदायी पदों पर नियुक्त करना, एक सबसे बड़ी बात तो यही होती है कि किस स्टेट को अगर डेवलप करना है तो आपको अच्छे अच्छे पदों पर बहुत ही कैपेबल और बहुत इंटेलिजेंट व्यक्तियों को अपॉइंट करना होता है, ठीक। तो एक राजा का मेन कर्तव्य होता है ये। उसके बाद सुप्रशिक्षित अनुशासित सेना संगठन, इसके अलावा और बहुत सारे ऐसे फंक्शंस हैं जो स्टेट में राजा को करने होते हैं, किंग को, एक लीडर को करने होते हैं, ठीक है, चाहे वो कोई भी सिस्टम है। तो ये सब यहाँ तक की चीज़ें, और ज़रूरी नहीं है स्टेट लेवल पर वो चीज़ें हों, इंटरनेशनल लेवल पर भी एक पीस, अ, जो होना चाहिए ना कि शांति की व्यवस्था बनाए रखे, किस कंट्री से हम किस तरीके से रिलेशन रखते हैं, ये भी ज़रूरी है। एंड, अ, तो फाइनली गाइज ये था Mechiavelli को लेकर के एक छोटा सा लेक्चर। I hope so ये लेक्चर आपको क्लियर आउट होगा। लेकिन Mechiavelli को ये तो एक रिफ्रेश लेक्चर है, लेकिन इससे पुराने लेक्चर भी आपको मिल जाएंगे। तो अभी तक आपने, अगर आपको लगता है कि मैं पुराना भी देखूँ, वैसे तो आप इतनी मेहनत करोगे नहीं, ठीक है, तो अपना यही अटेंड कर लेना। बाकी जो भी कन्फ्यूज़न है, कोई टॉपिक है समझ में नहीं आता, नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और कैसा लगा, कहाँ से आप अटेंड करते हैं, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका स्टेट, आप किस एरिया से हो, कौन से कॉलेज, कौन सी यूनिवर्सिटी से आप अटेंड कर रहे हो, आपको कितनी ज़्यादा हेल्प हमारे इस पूरे कंटेंट से मिलती है, तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।